Hello friends, welcome to career study, this is Sundeep Kumar और आज की सेशन में मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप F-CAD 1 2020 के लिए complete prepare कर सकते हैं within 1 month क्योंकि आपके पास just 1 month बचा है और आपको इस 1 month का बहुत ही अच्छे से use करना होगा अगर आपको F-CAD exam को अच्छे स्कोर के साथ clear करना है तो आप इस वीडियो को last तक देखेगा जस्त यह 3-4 मिनट की वीडियो होगी पर इसमें मैं आपको complete clear करने वाला हूँ काफी सारे चीजें तो सबसे पहले मैं बता देता हूँ as of now मेरा complete course चल रहा है Unacademy Plus के उपर तो आपको detail में बताऊंगा ऐसे आप बीच में वीडियो मत छोड़ीगा कि शायद Unacademy Plus के बारे में आपने थोड़ा बहुत सुना होगा तो मैं आपको detail में बताऊंगा कैसे आप F-CAD के लिए मेरे साथ prepare कर सकते हैं और कौन-कौन से areas हैं जहाँ पर आपको work करना चाहिए as of now यहाँ पर दो तरह की candidate हो सकते हैं एक हो सकते हैं जिन्होंने पहले भी F-CAD कर दिया होगा और उनका फिलहाल target होगा कि एक बार अच्छे से revise किया जाए और इस one month को अच्छे से utilize करके आप दोबारा से एक अच्छा score जो है वो F-CAD में लेकर आए और दूसरे candidate होंगे जिन्होंने शायद काफी time से जो prepare कर रहे होंगे और अभी उनको एक revise करना है अच्छे से या पिर उनको test series जो है वो देनी है ठीक है test series सबको देनी होती है तो test series के लिए आप सोच रहे होगे कि क्या क्या किया जाए और बाकी जो है ऐसे भी candidate हो सकते है जिन्होंने अफ स्टार्ट करना होगा कि one month में हम क्या क्या चीज़ ही जो है वो cover कर सकते है अगर आप डेडिकेटली one month prepare करेंगे तो आप अच्छा score कर सकते हैं cut off को easily clear कर सकते हैं और अगर आप फ़ड़ा time से पढ़ रहे होंगे और अब आप अच्छे से उस सीज़ को बोल सकते हैं कि carry करने वाले है तो यहां पे मैं आपको वही बताने वाला हूं कि एक single platform पे आप आपको बहुत ही कम cost में क्या क्या चीज़े मिलने वाली हैं आपको classes मिलने वाली लाइव classes आपको doubt clearing session मिलने वाले हैं आपको previous year questions proper मिलने वाले हैं और इसके लाभा आपको test series मिलने वाली हैं तो यह सारी चीज़ें आपको एक single platform पे मिलेगी तो यह video last तक देखी इसमें आप आपको सारी चीज़े clear होने वाली हैं अगर मैं बात करूँ तो आप सभी को पताईए कि आपके पास यहाँ पे जो चार sections रहते हैं maths हैं अगर मैं बात करूँ reasoning आपके पास है और इसके बाद आपके पास gk and english है तो आप सभी को यह बहुत अच्छे से पता होगा कि अगर आ maths and reasoning में अच्छा score करेंगे तब ही आप F-CAD का cut-off जो है वो अच्छे से clear कर सकते हैं otherwise problem आती है F-CAD के exam में और GK में जो areas होते हैं वो भी मैं आपको आगे चलकर बताऊंगा last lesson में कि क्या क्या चीज़े इसमें आपको cover करने चीए so as of now मैं आपको एक plan बताता हूँ जिसके through आप अच्छे से prepare कर सकते हैं अगर आप description में दिये गए link से on academy plus पर आएंगे वहाँ पर आपको यह सारे courses जो है वो definitely देखने को मिलेंगे एक हमारा full course अला है ultimate preparation strategy for AppCAD इसमें 150 classes है जो आप cover कर सकते हैं जिसमें से आप again आपके उपर depend करते हैं कि आपने कितना prepare कर लिया है कि आपने छोड़ना है बड़ यह जो subscription होगा आपके पास बहुत ही कम cost में subscription होगा बड़ इसके तुरू आप not only AppCAD बड़ आप CDS की classes देख सकते हो आप CAPF की देख सकते हो आप INET की भी देख सकते हो आप FCAD की और सभी के आप test series भी लगा सकते हो तो unacademy plus जो है वो आपके प यह खतम होने वाला है 15 February तक तो अभी इसमें कापकी classes हो भी चुकी है वो भी आपको cover recording में मिल जाएंगी एक हमारा यह course है जो अभी 15 तारिक सी चला है और यह जो है यह भी 15 February तक चलेगा score booster यानि कि इसमें हमने complete prepare करवाया है इसमें हम क्या कर रहे है score booster की कोशिश कर रहे है कैसे आपको कोई revision provide करें तो यह आपके पास course है इसमें around 30-40-50 classes के बीच में यह आपका पूरा course है तो आप यह वाला course भी देख सकते हैं इसके अलावर मैं आपको कुछ अपने courses बता देता हूं जो आपके लिए काफी useful रहेंगे तो मैं आपको थोड़ा सा यहाँ पे clear कर द memory based question भी हमारे पास सारे रहते हैं कि कौन-कौन से question पूछे गया है किस टाइप के question तो उस base पे हम यहाँ पे आपको 15 के 2 paper हैं 16 के 2 paper हैं उसी तरह से यह 10 paper आपको बनेंगे यह हम daily एक papers all करने वाले है math का भी उसी तरह से देखिए एक फर्वरी से start होगा सुबह 8 बजे यह class ह होगी 9 बजे यह class होगी एक एक घंटे की class रहेगी है और यह अगर आप देखेंगे तो इसमें हम क्या करने वाले हैं इसमें आपको proper जो है math की PYQ मिलने वाले हैं वो भी 2015 से लेकर 2019 तक है तो total आपको PYQ यहाँ पे मिल जाएंगे इसमें भी 10 paper जो है वो हम solve करने वाले हैं इसके लाबा मेरा अलग से course भी है जिसमें 19 lessons हो चुकी है और 24 lessons है इसमें जिसमें आपके current टोटल तो अगर आप किसी भी exam के लिए प्रिपेर कर रहे हैं defense में आप इन current टो कर दे तो आपको total चीज़ें जो है वो इसमें cover हो जाएंगी तो यह तो फिलहाल है अगर आप target कर exam को ठीक है अपकर की exam के लिए as of now हमारी यह classes जो है वो चल रही है और यह जो courses है दो यह आने वाले है तो यह सारे आप देख सकते हो अगर आप description में लिंक है वहाँ से जाते हो और आप subscription लेते हो इसके लाबा कुछ चीज़ें में आपको clear कर दीता हूं Unacademy Plus के बारे में य अपनी अपनी category में best है और उनके पास आप बढ़ सकते हैं और Unacademy Plus के subscription का benefit देखे क्या है as of now तो मैं F-CAD को target करने को भूल रहा हूं कि आप F-CAD को target करिए बट अगर आपका long vision है आप fresher है आपने अब start करा है तो आप prepare कर सकते हैं Unacademy Plus के उपर F-CAD के full courses आपको मिलेंगे CDS के full courses इवन आपको पास IENET के full courses आपको मिलेंगे और इसके बाद अगर आप CAPF की बात करेंगे CAPF का course 5 फरवरी से start हो रहा है यह आपको मिलेगा प्लस आपको SSB की classes मिलेगी and इनके अलावा आपको plus मिलने वाली है test series तो यह सारी चीज़े जो है आपको single platform पे मिलेंगी और इनकी cost में आपको अभी बताऊगा कि कितनी कम cost पे आपको यह सारी चीज़े जो है वो मिलने वाली हैं यहाँ अगर आप code याद रखीगा जब भी आप Academy Plus पे जाएंगे description में जो link है उसके थूँ तो आप code याद रखीगा Career Study Live जब आप Career Study Live यूज करोगे यह जो हमारा चैन बैट मैं आपको cost बताता हूँ देखें यहाँ पे जो subscription रहता है वो आपके पास plans रहते हैं कि आप कितने time की subscription लेते हैं पहले मैं अगर आपको थोड़ा सा बताऊँ offline coaching में अगर आप जाते हो किसी भी exam के लिए तो आपको 20,000, 30,000, 40,000 जो है वो पे करना होता है 2 month के लिए लेकिन plus को आप देखें और वहाँ पे 4 teacher होते हैं test series उनकी नहीं होती हैं यहाँ देखिए आन academy plus के उपर देखिए आप क्या क्या चीज़े हैं 1 month का subscription है just 1600 रुपीज पे करने आपको अगर आप 3 month का subscription नमल है जितना जादा subscription उतना आपको discount मिलता रहेगा automatically तो 3 month का 4,000 है या आपके पास यह आप देख सकते हैं 6400 है यानि कि आपको यह cost पड़ रहे है 12 month का subscription है वो 8,000 में है और 2 year का subscription है वो आपको 12,800 में है तो अगर आप fresher है तो आप 1 year को prefer करिए ठीक है आपके लिए best रहेगा अगर आप 1 year के लिए लेते हैं just आपको 8,000 पे करने उसमें भी आप आप पर जो option मिलेगा यह इसी तरह से page खुलेगा इसमें आप referral code में use करिएगा career study life ठीक है अगर आप यह use करोगे career study life तो आपको 10% का immediately discount मिलेगा यानि कि चाहे आप 1 month का भी लोगे subscription तो उसमें भी 10% का discount आपको मिलेगा यानि कि just 1500 से भी कम 1440 रुपीज में आपको यह जो total one month है वो मिल जाएगा तो अगर आप just one month को target कर रहे हैं वैसे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर बहुत सारी facilities हैं आपके लिए जो नए course आएंगे वो भी आप एक बार subscription ले लेंगे उसी में आपको अगले course भी मिलते रहेंगे पिछले भी आप देख सकते हो तो सारी ची तो यहाँ पर यह जो मैंने educator यहाँ पर रखें आप देख सकते हैं कि यह आपके पास educators हैं यह आपके पास CPF course के educators हैं और इसमें से आपके पास तीन जो हैं वो already CPF में service कर चुके हैं तीन educator यह ma'am है यह sir है और यह जो है यह Indian army में serve कर चुके हैं आप चानते होंगे Sanjay sir के ब और अगर आप just one month के लिए ले रहे हैं तो आप one month के लिए भी आ सकते हैं आपको सारे courses यह क्योंकि अभी one month ही आपके पास F card तो आप one month में यह prepare कर सकते हैं बट अगर आप long term में देख रहे हो आपने इस exam को भी target करना आगे SSB देना है अगले exam भी देना है क्योंकि one year का process हो अगे आप इस तरह से subscription ले सकते हैं description में link मिलेगा वहाँ पर जाएए और वहाँ से आप definitely उस link पर जाएंगे तो आप register करिए खुद को plus पर और live classes का आप फायदा ले सकते हैं और कोई भी आपको doubt आता है आप description में लिखिए कुछ भी doubt आता है तो मैं आपका वहीं पर doubt जो ह इसके लावा अगर आप देखेंगे यहाँ पर billing information देख सकते हैं कि जिस भी तरह से आप पे करना चाहते हैं आप अपने payment जो है वो कर सकते हैं and after that जो है यह जो आपके पास main features हैं वो मैं आपको बता देता हूँ कि क्या क्या चीज़ हैं यहाँ पर मैंने आपको बता भी दि जोगे image upload करने का option आता है जैसे YouTube पे image upload का option नहीं होता है बर जैसे math का आपको कोई question आप क्या करोगे आप एक snapshot लोगे अपने PC में या पिर अपने phone में and then क्या कर दोगे upload कर दोगे आप ठीक है तो live class में वो upload होगा उसी time solve कर देंगे doubt clearing session इस तरह से होता है and time management training जो है यहाँ increase किया weekly quiz होते है test series होती है मतला जो मेरा course चला होगा मुझे हर week एक test लेना ही लेना होगा यह academy की policy रहती कि मुझे हर week check करना होता है कि students का क्या result आ रहा है और मुझे result भी दिखाना होता है कि हाँ यह result आ रहा है मेरे candidates का and test series भी आपके बास रहती है तो आप test series भी देख सकते ह यहां पे मिलेगी तो अभी जो test series चली है उसमें आपके पास seven to eight tests आपको मिल जाएंगे और पिछले साल के भी आप अभी भी देख सकते हो मतलब आपके पास कुल मिलाकर अगर आपने टेस्ट भी करने है तो आपको पंदरा टेस्ट मिल जाएंगे पिछले साल के भी आप द हमारा जो focus रहेगा मेरी तरफ से जो आपको classes मिलती है maths आपको मैं बढ़ाता हूँ आप सभी मुझे जानते ही है आपकर के लिए अगर मैं बात करूँ तो math सबसे important होते हैं प्लस मैं reasoning पढ़ाता हूँ तो ये दोनों सबसे main होते हैं current फिर मैं करवा रहा हूँ और मैं sports जी के आपको करवाँगा however और educator हैं जो मैंने आपको course बताये तो आपने देखा होगा कि उस course में बहुत सारे educators हैं definitely आपको बहुत जादा just two days में आपको फील हो जाएगा कि आपने एक बहुत ही अच्छा step जो है वो लिया है तो फिलहाल में इस class को इस video को off करता हूँ I hope कि आपको चीजे समझ में आ गई होंगी मिलते हैं आपसे live class में and कोई भी अगर doubt होगा comment section में लिखिए कुछ भी अग so thank you have a nice evening and Jai Hind